तो दोस्तों क्यूएनए की एक नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। जिन साथियों ने हैशटैग BoloRajGuruji के साथ मुझसे सवाल पूछे हैं, उन्हीं सवालों के जवाब इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो के साथ वो आप बने रहे। नमस्कार साथियों, मैं हूं आपका अपना साथी RAJ GURU JI और आप देख रहे हैं Raj school help YouTube channel. दोस्तों आपके सवालों का सिलसिला शुरू करने से पहले दो छोटी-छोटी जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए, जिन साथियों ने शनिवार सुबह 10 बजे तक सवाल पूछे हैं हैशटैग BoloRajGuruji के साथ, केवल उन्हीं सवालों को आज वाली क्यूएनए वीडियो में हमने शामिल किया। इसके अलावा जिन साथियों ने केवल और केवल ट्विटर के माध्यम से हमें सवाल पूछे, उन्हीं सवालों को शामिल किया, क्योंकि हमने यहाँ पे शुक्रवार के दिन ही आपको पोस्ट डाल के सूचित कर दिया था कि अगर आप भी क्यूएनए वीडियो में अपना सवाल पूछना चाहते हो तो ट्विटर पे जाके हमें अपना सवाल है वो पूछ सकते हो। अब इसको लेके कुछ साथी नाराज भी हैं, बोल रहे हैं कि हम तो ट्विटर को यूज ही नहीं करते। तो दोस्तों देखिए, आप व्हाट्सएप को यूज करते हो, आप इंस्टाग्राम को यूज करते हो, आप फेसबुक को यूज करते हो, तो आप ट्विटर को भी यूज कर लीजिएगा ना, क्योंकि ये भी एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और यहां पर भी आपको अच्छी अच्छी जानकारी मिलती। अगर बात करें हम बड़े-बड़े लोगों की, तो भैया वो भी ट्विटर का सहारा लेते हैं अपनी एक बात जन-जन तक पहुंचाने की। तो यहाँ पे तो मैं आपसे माफी चाहता हूं, देखिए ऐसा आपको करना पड़ेगा और आगे से हम ट्विटर के माध्यम से ही सवाल हैं वो क्यूएनए वीडियो के अंदर उठाएंगे। तो जब भी आप अपना सवाल पूछें तो भैया ट्विटर पे जाके अपना सवाल वो पूछ लिया करो। अगर आपको असुविधा हो रही है तो भैया इससे हम माफी चाहते हैं, ये हमारी एक मजबूरी है। चलिए अब आपके सवालों का सिलसिला शुरू कर लेते हैं और मोबाइल है वो भी मैं हाथ में ले लेता हूं और देखते हैं कि किस किस साथी ने आज क्या क्या पूछा है। और आज के हमारे पहले साथी है, नाम है मानवीर गुर्जर, और ये पूछ रहे हैं, सर किसी विद्यालय के बंद हो जाने पर उसमें अध्ययनरत आरटी स्टूडेंट को किसी अन्य विद्यालय में आरटी के तहत समान कक्षा में प्रवेश मिल सकता है? तो मनवीर जी मैं आपको कहना चाहूंगा बिल्कुल नहीं मिल सकता, क्योंकि यहाँ पे नियम ये बोलता है कि जो स्टूडेंट है जिस स्कूल में आरटी के तहत उसका एडमिशन हुआ है, शुरुआत से लेके कक्षा 8 तक सेम स्कूल में उसको पढ़ना पड़ेगा। अगर वो टीसी कटवा के किसी दूसरी स्कूल में जाता है तो वो आरटी से हट जाएगा और नॉन आरटी का स्टूडेंट हो जाएगा। अब नॉन आरटी का मतलब है कि आपको दूसरी स्कूल में फीस है वो देनी पड़ेगी। अब यहाँ पे देखिए गलती आपकी नहीं है क्योंकि स्कूल बंद हो चुकी है, लेकिन यार नियम तो यही बोलता है ना, यहाँ पे कोई समाधान नहीं है तो आप दूसरी स्कूल में नॉन आरटी में उसका एडमिशन करवा सकते हो। अगर आप फ्री में पढ़ाना चाहते हो तो गवर्नमेंट स्कूल है, वहां पे आप अपना एडमिशन है वो करवा सकते हो। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं विपेंद्र सिंह राठौड़, और ये पूछ रहे हैं सर बच्चे की आईडी के आगे प्रवेशित लिखा हुआ आ रहा है, अब स्कूल वालों को कौन से डॉक्यूमेंट जमा कराने हैं, क्योंकि बच्चे का स्कूल ग्राम पंचायत से बाहर है, ग्राम पंचायत में स्कूल नहीं होने के कारण सारे डॉक्यूमेंट की लिस्ट बताए, मूल निवास भी मांग रहे हैं, क्या परसिस्ट लगाना है क्या? तो विपेंद्र मैं आपको कहना चाहूंगा, अगर मैं यहाँ पे नियम की बात करूं तो देखिए अपनी ग्राम पंचायत के अलावा या शहरी निकाय के अलावा या सेम वार्ड के अलावा आप किसी दूसरे स्कूल के अंदर आवेदन तो कर सकते हैं, लेकिन नियमानुसार वहां पे प्रवेश वो नहीं होता है। और नियमों में ये जानकारी लिखी गई है, यदि ग्राम पंचायत में या फिर उस शहरी निकाय में यहाँ पे उचित या जो सीटें नहीं मिलते हैं या आवेदन प्राप्त नहीं होते हैं तो आप बाहर के स्टूडेंट को एडमिशन दे सकते हो। लेकिन एक साफ एक जो बात है वो बिल्कुल साफ साफ यहाँ पे कही गई है कि कोई भी जो विद्यालय है वो अपनी ग्राम पंचायत या शहरी निकाय से बाहर के किसी भी बालक बालिकाओं को प्रवेश है वो नहीं दे सकते। तो नियमानुसार ये तो है तो गलत ही, फिर भी मान लीजिए यहाँ पे एडमिशन फाइनल हो गया है और यहाँ पे आपसे डॉक्यूमेंट लिए जा रहे हैं तो आप डॉक्यूमेंट जमा करवा सकते हो। और डॉक्यूमेंट के रूप में जो आपने ऑनलाइन अपलोड किए थे वो सेम डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे जमा करवाने हैं और साथ में भरा हुआ जो आवेदन फॉर्म है वो भी आपको जमा करवाना है। अगर ये मूल निवास की कह रहे हैं तो आपको मूल निवास है वो भी जमा करवाना है। लेकिन जहां तक मुझे लगता है कि जब भी यहाँ पे निरीक्षण दल आएगा और यहाँ पे भौतिक सत्यापन होगा, इन स्टूडेंट की जांच की जाएगी, तो शायद है वो कैंसिल कर दिए जाएंगे। तो बाद में आपके सामने शायद इस प्रकार की समस्या आ सकती है। तो एक बार स्कूल वालों से तसल्ली से बात कर लीजिएगा। कल को स्कूल वालों के साथ किसी प्रकार का गतिरोध मत कीजिएगा, क्योंकि पैनल आएगा तो यहाँ पे तकरीबन तकरीबन मुझे ऐसा लग रहा है कि आपका एडमिशन वो कैंसिल होने वाला है। ठीक है, शायद आप समझ गए। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं स्नेहा, और ये पूछ रहे हैं जो फॉर्म मार्च 2023 में निकलेंगे क्या उसमें पांच वर्ष का बच्चा फर्स्ट क्लास में लेंगे और फॉर्म कब निकलेंगे? तो स्नेहा मैं आपको कहना चाहूंगा, देखिए इसके लिए आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। सेशन 2023-24 के आरटी एडमिशन की जो प्रवेश की जो प्रोसेस है वो जल्द शुरू होने वाली है और मार्च के लास्ट तक है शायद हो जाएगी, क्योंकि फिलहाल इसका बैकएंड में जो प्रोसेस है वो शुरू हो चुकी है। तो यहाँ पे देखिए नियम के मुताबिक कक्षा एक में जो बालक बालिका है उसकी जो आयु है वो छह वर्ष से अधिक नहीं होनी चाहिए। अगर छह वर्ष से कम है तो कक्षा एक में उसका प्रवेश है वो दिया जा सकता है। शायद आप समझ गए। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं विनीत परिहार, और ये पूछ रहे हैं सर एट्थ एडमिट कार्ड आने के बाद अभी तक साइट ओपन ही नहीं हो रही है, मेन शाला दर्पण पर लॉगिन ही नहीं हो रहा है, बता रहा है कि server is not available, try after some time, three day हो गए हैं सर, प्लीज हेल्प। तो विनीत मैं आपको यहाँ पे कहना चाहूंगा, देखिए यहाँ पे है एक छोटा सा टेक्निकल इश्यू है।
जब हमारे स्कूल साथी अपने पीएसपी कोड से यहाँ पे लॉगिन करते हैं तो वो लॉगिन नहीं कर पा रहे हैं। मैं आपको समाधान बता रहा हूँ। देखिए जो हमारी सेशनल मार्क्स वाली वीडियो है उसके अंदर भी मैंने आपको समाधान बताया, अगर आपने वो नहीं देखी है तो देख लीजिएगा, फिर भी छोटी सी जानकारी आपको दे देता हूं। देखिए जो आपका पीएसपी कोड है, तो पीएसपी कोड से पहले यहाँ पे जो अल्फाबेट यहाँ पे लगा हुआ है, जो पी लगा हुआ है, पी और डिजिट के बीच में एक बार एक स्पेस लगा के आप देख लीजिएगा। स्पेस लगाने के बाद अपना पासवर्ड लगाएगा और लॉगिन है वो कर लीजिएगा, तो शायद ये हो जाएगा। एक बार नहीं हो रहा है तो दो बार ट्राई कीजिएगा, तीन बार ट्राई कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे स्कूल साथियों के सामने पहली समस्या थी और मैंने ये जो तरीका बताया था इस तरीके से वो अभी लॉगिन है वो कर पा रहे हैं। अब यहाँ पे आप बात कर रहे हो एडमिट कार्ड की, तो भैया देखिए एडमिट कार्ड तो अभी आए नहीं है, अभी तो सेशनल मार्क है वो भरे जा रहे हैं, तो एडमिट कार्ड आप कहां से डाउनलोड करोगे? आए नहीं है अभी एडमिट कार्ड, आएंगे तो अपडेट की जानकारी आपको मिल जाएंगे। फिलहाल यहाँ पे सेशनल मार्क है वो भरे जा रहे हैं, लेकिन सेशनल मार्क को लेके भी यहाँ पे पोर्टल पर एक टेक्निकल समस्या वो चल रही है और शायद मंडे तक इस समस्या का समाधान हो जाएगा, क्योंकि संबंधित जो समस्या हमने डिपार्टमेंट को अवगत है वो करवा दी। चलिए अगले साथी का सवाल लेते हैं और पूछने वाले हैं ऋषभ कुमार जैन, और ये पूछ रहे हैं मेरी बेटी का जन्म 12 दिसंबर 2017 को हुआ है, क्या वो आरटी के लिए एलिजिबल है और अगर है तो कौन सी क्लास से? तो ऋषभ मैं आपको कहना चाहूंगा, देखिए नियम के मुताबिक अगर अपन सेशन 2022-23 की बात करें, 22-23 की मैं यहाँ पे बात कर रहा हूं, हालांकि ये जो प्रोसेस है वो तो कंप्लीट हो गई, तो यहाँ पे जो डीओबी की जो काउंटिंग की गई थी वो 31 मार्च 2022 को लेकर की गई थी, यानी इस डेट तक आपके जो बालक बालिकाएं हैं पूर्व प्राथमिक कक्षाओं के लिए जो उम्र है वो 3 साल से अधिक होनी चाहिए, ठीक है। अगर अपने यहाँ पे सेशन 2023-24 की बात करें, जब नया सेशन शुरू होगा, नई प्रोसेस शुरू होगी, तो यहाँ पे शायद जो डेट जो काउंट की जाएगी वो 31 मार्च 2023 को है की जाएगी, यानी इस डेट तक है आपके बालक बालिका की जो उम्र है यहाँ पे 6 वर्ष से तो छोटी होनी चाहिए और 3 साल से वो बड़ी होनी चाहिए। तो यहाँ पे तीन साढ़े तीन साल के लेके तो यहाँ पे देखिए जो डबल पी थ्री है उसमें होता है, फिर यहाँ पे 4 साल का है वो डबल पी फोर में होता है, फिर वो साढ़े चार साल से बड़ा है तो डबल पी फाइव में होता है, फिर यहाँ पे 6 साल से छोटा है, साढ़े पाँच साल से बड़ा है तो क्लास 1 में उसका एडमिशन होता है। तो ऐसे ये काउंटिंग होती है। और जब आप आवेदन करोगे ना तो यहाँ पे देखिए डीओबी को लेके आपको ज्यादा दिमाग लगाने की आवश्यकता नहीं है। जैसे ही आप स्टूडेंट की डीओबी भरोगे तो वहां पे ये बता देगा कि ये एलिजिबल है या नहीं है, ठीक है। तो एक बार आवेदन प्रोसेस आप शुरू होने दीजिएगा। अब उसमें क्या क्राइटेरिया रखा जाता है, हालांकि क्राइटेरिया तो नहीं बदलेगा क्योंकि फर्स्ट क्लास के अंदर जो मैक्सिमम उम्र है बालक बालिका की वो 6 वर्ष से ज्यादा नहीं होनी चाहिए, इससे कम होनी चाहिए, ठीक है। शायद आप समझ गए। चलिए आपके सारे सवाल कंप्लीट हो गए और आशा करता हूं कि शायद आपके सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। इसके अलावा यदि आप ये चाहते हो कि आने वाली Sunday Comment Box की वीडियो के अंदर अगर आप अपना सवाल शामिल करना चाहते हो तो भैया ट्विटर पे जाके है हैशटैग BoloRajGuruji के साथ है मुझसे सवाल है वो पूछ लिया करो, क्योंकि आगे से हम ट्विटर के माध्यम से ही Q&A वीडियो है वो शुरू करेंगे, जैसा कि इस बार हमने किया है। अगर आपको असुविधा हो रही है तो इसकी मैं आपसे हाथ जोड़ के माफी चाहता हूं, लेकिन यार मजबूरी में रहते हुए हमें काम करना पड़ता है। अब देखिए, अगर आपको अपनी समस्या का समाधान करवाना पड़ता है तो यार जैसे जैसे हम प्रोसेस करते हैं उस प्रोसेस को तो आपको फॉलो करना पड़ेगा, क्योंकि यार हम आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं तो क्या आप थोड़ी सी ये मेहनत नहीं कर सकते कि आप दूसरे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे विजिट करके वहां से भी आप कुछ और अदर कार्रवाई है वो कर सकते हो और इंफॉर्मेटिव सूचना है वो प्राप्त कर सकते हो। क्योंकि मेरे द्वारा जो अदर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जैसे ट्विटर है, इंस्टाग्राम है, फेसबुक है, वहां पर एजुकेशन से संबंधित जो भी नई नई जानकारी आती है, नए नए जो अपडेट आते हैं, वहां पर भी मैं इसकी जानकारी देता हूं। कई बार ऐसा होता है कि मैं वीडियो नहीं बना पाता हूं समय पे, तो इन सोशल मीडिया के माध्यम से आपको अपडेट की जो जानकारी है उसके बारे में अवगत है वो करवा देता हूं, तो आप विजिट कर लीजिएगा। अगर आप चाहते हो तो आपकी मर्जी है, मैं आप पे फोर्स नहीं करूंगा, लेकिन यार मुझे तो मजबूरी में रहते हुए काम करना पड़ता है। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक है वो कर दीजिएगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।